कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो कृशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं खेती के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिर किसान का मुद्दा भी बजट का मुद्दा है आप उनका आदर कीजिए तो बात है कि इन तीन कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है कि तो पहले कानून का कॉंटेंट कोई भी व्यक्ति तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खतम करने का है इसका लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उज्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सब्जी स्टॉर करना चाहते है वो स्टॉर कर सकते है कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाहते हैं कर सकते है दूसरे कानून का कॉंटेंट एसेंशल कमोडिटीज आक्ट को कातम करने का दूसरे कानून का content जमा खोरी को unlimited तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का content जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सबजी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का content अबने के इस अब आपको याद होगा स्पीकर सर आप बजट फैमिली प्लाइनिंग का आप बजट पर बात करें कि आप सर सालों पहले सालों पहले फैमिली प्लाइनिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं इंटेंट की बात करता हूँ कानून के इंटेंट की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं कि आप बजट पर चर्चा करने बजट पर रहा हूं चार लोग चलाते हैं है है हम डो और हमारे दो कि जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं हुआ है आप दो हमारे नो ये किसकी सरकार है हम डो इधर तो रहे पहले कानून का इंटेंट आता हूं आप आसन को संबोदीत करें पहले कानून का इंटेंट माने सदर्श आपासन की हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सब्सक्राइब का अधिका नुकसान छोते भी अपारियों का होगा नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की इंटेंट की बात करते हैं दूसरा कानून का इंटेंट दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज, फल और सब्सक्राइब की मनौपली ने जाई है आज दूसरा मित्र चालेश प्रतिशाज हिंदोस्तान का अनाज अपने साहिलों में रखता है ये कॉंग्रेस पार्शी प्रतिशाज सब्सक्राइब नहीं है ये सदन है अगर बज़ेट में रखेगा ये कोई ये सबाब है ये प्रधान मंत्री कहते है सर में आए ओप्सिन मैं अधिक्सी आपको करना चाता हुए मैं बता रहा हूँ एक भी पेटे माने सदेशे आज बजट पर चर्चा है मैं आ Unsidya है है कि आफ ले ओप्सिन दिया है तीन अपशन दिये हैं पहला ऑफ्षिन भूख दूसरा आप्ण्पेरसदारी पिस्रां अब लोध निहीं ये तीन ओप्जिन आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है मामला ये है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियकार एग्रिकल्चर का है चालिस प्रतिशद आबादी इस पे जीती है चालिस लाग करोर रुपे का धंदा है इसमें किसानों को फाइदा मिलता है तो दूसरे कानून का थोड़ा मैं इंटेंट समझा देखा हूं दूसरे कानून का इंटेंट है पानी दो पानी घर जाएगा पानी दो दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश के अनाज की स्टॉरिंग की मनौपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनौपली होगी वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा और जब वोही किसान कंजूमर बनके अपना ही माल खरीदने जाएगा तो वोही व्यक्ति अपने गोदाउन से अपने जब बजट पे चर्चा है सर आप चर्चा है रास्टापी अभी भाषण पे आपने चर्चा समावत्त कर दी परस्ताव पास करके राश्पती जी को भेज दिया अब उसी पे राश्पती जी अभी और आपका भी अपमान करने जाए इस देश के जो रीड की हटी है करके को मित्रो को देदू Sir, Rule 218. Sir, Rule 218. Sir, Rule 218. Sir, Rule 218. Sir, Rule. Sir, the debate on appropriation bill shall be restricted to the matters of the public importance or administrative closely employed in the grants covered by the bill which have not already been raised while the relevant demands of the grants are under consideration. I would like to remind him that he should restrict his speech to the budget number two and he is claiming that 40% of the groceries and other things, vegetables, they are kept in Adhani's and Ambani's place. Yes, let him prove that. Where from? He should place it on the table. He should place it on the table. Where can he get all these documents? Maiden. आपिए आप आप बोलने दें लियुक्त जिए जा आम को या आप को रूल बता रहें कि silicone ई और घ्रोक्ता जिता और युझा अरड़ फूर रिया संदी मेन माहीं अवड़ी ऌटल्ग नेे घरग užिधु नेुट आइस नेसरे करूट बहुत देवर लिए रहल इसके बालते vagi झ chronic Gracias प्राद इसके रहल जिसकाशन आप टिसकाशन आप जेराल पॉइंट इस अफ जेराल पॉइंड आप ए इस गूडाल पॉइंटिशन आप जन इस खत बॉड़ूर कोंच मुड़ा गिंग फिक लिशते One प्राइब कर दादा। प्राइब कर दादा। मंत्री शोर डाल रहे हैं मंत्री वैसा कभी हुआ नहीं मंत्री भाग रहे हैं तो हम दो हमारे दो वह आपको याद होगा वह फोटो होती थी चार हम दो हमारे दो क्यूट से चेहरे थे सुन्दर सुन्दर चेहरे मोटे मोटे चेहरे हम दो हमारे दो खेद इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेद चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएगे हिंदुस्तान का फूड सीकेरिटी का सिस्टम है वो नश्ठ हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्मॉल मीडियएं सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद कर दिया वहां नहीं रुके पिर गाए जी अस्टी गपर सिंग टैक्स पाँच अलग-अलग टैक्स और फिर से उन्ही बिचारों पर आक्रमन उन्ही किसानों पर उन्ही मजदूरों पर उन्ही व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे मगर टैक्स माफ जरूर होगा जरूर होगा पाच-दस उद्योग पतियों का टैक्स होगा मैं माननिय सदर्श्य से भी आगरे कर रहा हूं इधर भी आगरे कर रहा हूं माननिय सदर्श्य आज बजट पर चर्चा है चलो चलाओ मैं आ रहा हूं सर बजट पे सर मैं आ रहा हूं बजट पे मैं सर पाँच मिनट में बजट पे आ रहा हूं मैं फाउंडेशन लगा रहा हूं अभी फाउंडेशन अब अब तो पहले नोट बंदी फिर जीएस की फिर करोना के समय उनी चार पांच दस लोगों को पूरा वा पूरा कर्जा माग दस लाग करोर रिते हैं जो भी ताब कर्जा माग मगर हुआ क्या हिंदूस्तान हिंदूस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल अन मीडियूम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज यह देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सीधी सी बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्योंकि आपने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मजदूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड की हड़ी तोड़ दी है मगर ये मत समझे कि ये किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिरफ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में टॉर्च दिखा रहा है और एक आवाज से ये पूरा देश उटने वाला है पूरा देश एक आवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उटने जा रहा है और ये याद रखिये मैं कह रहा हूं लिक के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकानदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिख के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकानदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीट करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पर बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस्ट में मैं कह रहा हूँ मैं बजट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिर्फ किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो दोसो किसान शहीद हुए उनको इन लोगों ने शरदानजली नहीं दी मैं सब सांसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ खरे हो जाएए धन्यवार कि एक मुझे एक मिट्यवा एक आपे एक मिन माने अपने आप जै कि पीज्वार कि उए माने शदश्यगन माने सदश्यगन माने सदश्यगन यह जड़े बेटे बेटे बैठे मिनिट बैठे मानिय प्लीज बैठे मानिय सगन बैठे मानिय।